मुख्य मंत्री भुपेश बगेल एवं राजिस सभा में नेता प्रतिपक्ष मलीकर जुन खड़के के मुख्य आतित्य में कृषिकों और शमिकों को नया योजनाओ एवं शमिक योजनाओ की राशी का वितरन किया गया इस मौके पर बलोदा बजार भाटा पारा जिले में 266 करोड रुपे के 264 विकास कारियों का भुमी पुजन एवं लोकारपन किया गया समिलन में राजेव गांधी किसान नया योजना अंतरगत प्रदेश के 24,52,592 किसानों को उनके बैंक खातों में 1,895 करोड रुपे और गोधन नया योजना के 65,000 गोबर विक्रताओं को 5,16 लाख रुपे की राशी अंतरीत की गया समिलन में 1,289,000 हिद्ग्राहियों को विभन योजनाओं के अंतरगत 55,76,26,000 रुपे राशी का वित्रन किया गया गन्ना उत्पादक 33,642 किसान के खाता में 57,18,000 रुपे के आज प्रोसाहान राशी दिये गए वो मला बहुत बहुत बढ़ाई और जते एक भी गोधन नया योजना से जुड़े अमर भाई बही बही नी मने जन गोबर बेज़ते 2 रुपे किलों में ओकरो खाता में आज 5,16,000,000 रुपे के हैं वो सबों जनला बहुत बहुत बढ़ाई और सुपकामना उई प्रिकार से स्रम कल्यान योजनान तर्गत एक लाग तीसजार हिद्ग्राही मन के खाता में 55,16,000,000 रुपे कंतरन किये गए हैं वो मला बहुत बहुत बढ़ाई औ असुपकामना आज बलोदा बजार भाटा बारा जिला में 266 करोर रुपिया के दूसे 64 विकास कारे के लोकारपन और भूमी पुजन किये गए हैं जिला वाला मला खुब बढ़ाई असुपकामना अज एक्सिडेंट बहुत हो थे रख रखाओ नहीं हो थे 36 गड़ में पता नहीं का दूसमानी भारती जनता पार्टी लग केंदर सरकार लग के टेलर रोज इसे कोई समचार पत्र नहीं है जिम टेलर रद करके खबर नहीं आथ हुई एक तरफ केंदर सरकार लगाता और 36 गड़ के साथ साथ तेलो बैहार कोई लग ले भी चार हजार करोड रुपिया हम अला आज तक के नहीं दे सूप्रीम कोर्ट में केस लगाएं कायली हीरिंग हुई 6 सब्ताय में जवाब देलके केंदर सरकार लग चावल के पैसा हमार धान कडितन चावल बेचें छहजार करोड रुपिया भिल नहीं दे हम अला इसने जियाश्टिक पैसा सेंटल जिन टेक से तेकर पैसा यह साब पैसल रोके के काम लगातार हो थे एक तरफ हमर सरकार कांगरिस सरकार खजानक पैसल आम जंदक पैसल खात हम डाले काम करा थे तो दूसर तरफ केंद्रक सरकार है अपन मित्रमन के खातम पैसा डाले काम करते तुहार से पैसा लेते बेंग में डालते आओ कर संगवारी मना पैसा निकाल के थे देशले बाहर भाग जाते पकड़ेक काम नहीं कर थे आज अडनील सबसे ज़्याद पैदा के काम केंद्र सरकार कर थे औकर संपत्त दूनियक संपत्ति घाटा थे औकर संपत्ती बढ़ाजी ज्यें तुहर इंसरेंज के पैसा है वोला दे के काम राउल गानी जी सवाल पूछते उकर सदस्ता समाप्त कर देते हैं खड़के साव यह आवाज उहां बुलंद करते तो माई इकला बंद कर दिये जहाँ थे तो देश के पैसा लाडानील देख काम करा थे और कांग्रेस के सरकार आम जनता के खातम पैसा डाले काम करा थे यह दूनों मंतर है तेला जाते हमर सरकार तीन महिना में बटन दबाते किसान मन के खातम पैसा जाते शमीक मन के खातम पैसा जाते बहिनी मन के खातम पैसा जाते लगातार यह काम हमर सरकार करें अब तुहार से निविदन है अविया दू महिना के भीतर में एक बार बटन दबाना है कतेम बटन दबा हुँ आवाज नियाद है कि वाजवालम रुबदाग कदेम बटन दबहु हाद उड़ाग मता कदेम बटन दबहु कदेम बटन दबहु हूँ वाल मता कावर कि यह सरकार तुहार सरकार है आज के दिन दो हजार तीन सो करोड की स्कीमे लागू हो गई और इससे पहले भी जो भूमी पूजन हमने की थी उसका भी दो सो शाहत्रस करोड यहां पर सब को दिया गया यह यह कारिक्रम दिये गए और ऐसा कारिक्रम शायद किसी राज में भी नहीं होगा और ऐसा कारिक्रम मैं कहूंगा पंद्रा साल में रमण सिंग तो देखा नहीं होगा उन्होंने पंद्रा साल थे हमको मिले सिर्फ पांच साल जो पांच साल में इतना सब कुछ हम करते हैं किसानों के लिए किसान मजदूरों के लिए स्त्रियों के लिए बच्चों के लिए सब के लिए हम जब कर रहे हैं यह देखकर भी शायद बीजेपी वाले हैरान होंगे और मैं सुना आज राइपूर में नड़ा साब भी आये हैं और अमित शाह साब भी आये हों वो सोच रहे होंगे कि इस जो बोलोदा बाजार में क्या चल रहा है यह सब हिसाब रखते हैं हमारे लोग कहां कहां जाते हैं उनके पीछे उनके CID तो रहते ही हैं साब यह लोग बोले इतने लोग आये थे इतने लोग उनको मिला यह सब चीजे उनको बताते हैं तो इसलिए उनको भी मालूम होगा कि आप इतने लोग जोज के साथ कांग्रेस पार्टी के पीछे हो, साथ हो और बगेल साब के साथ आप सभी लोग काम कर रहे हैं और कांग्रेस के पूरे मिनिस्टर एक होकर कर रहे हैं और जब एक होकर जब काम करते हैं तो तुमको कोई हटा नहीं सकता जब एक लकडी रहती है कोई भी तोड सकता है लेकिन दस लकडियां मिला के अगर उसको तोडने के लिए कहो कभी तुड़ता नहीं ऐसा आज सब मिलके आपने जो काम किया ये बहुत बड़ा काम आप लोगों ने किया और वो भी हमारे मजदूरों के लिए जब हमारी सरकार थी हमने अने एक स्कीम सेंट्रल गवर्मेट में लाये थे और जितने भी स्कीम से प्राइडेट फंड का हो ये साइसी का हो और जो मजदूरों को मिलने का हक था उसको पूरी देने की हमने कोशिश की लेकिन ये सरकार आने के बाद मजदूरों के जो खानून थे उनको कमजोर किया किसानों के कानून को कमजोर किया सबी को कमजोर करते चले गए सिर्फ अमीरों के लिए जो कानून बनना उसको बनाते गए उनको जो फाइदा देना वो देते गए लेकिन गरीबों के बारे में कभी नहीं सोचा अगर कोई सोचा है वो कांग्रेस पार्टी के लोग सोचे है और कांग्रेस के नेता लोग सोचे है